स्टार्ट अध्यक्ष महोदे यदी एकजेट पोल के आंकडे सामने आने के साथ ही विपक्छी दलों के विभिन नेताओं की गतिविदियां तेजी पकड़ रही है तो यह सहज ही समझा जा सकता है कि उनका एक मात्र उद्धिस एन केन पिरकारेण सरकार बनाने की संभावना टटोलना है बे इन समस्याओं की तलास करने के लिए सोतंत्र है लेकिन क्या यह है बहतर नहीं होता की चुनाव नतीजों की पिरतिक्छा की जाती और फिर परिस्तितियों के हिसाब से कदम बढ़ाई जाते सवाल यह भी है कि यदि विपक्छी नेता मोधी सरकार की बापसी रोकने को लेकर इतने ही पिरसिद थे तो फिर उन्होंने चुनाब पूर्ब कोई गटबंदन क्यों तैयार नहीं किया विहार की तरज पर राष्टिय इस्तर पर महा गटबंदन बनाने की बातें तो खूब की गई लेकिन नतीजा ढाक के तीन पात बाला ही रहा अच्छा होता की अंतिम चरण का मतदान संपन होते ही इधर उधर दोड लगाने के बजाए विपक्छी नेता इस पर आत्म मन्थन करते की आखिर बैंगलोर दिल्ली और पॉलकत्ता में अपनी एक जुटता का तमाम पिरदर्सन करने के बाद भी बे चुनाब पूर्व गटबंदन बनाने में सक्चम क्यों नहीं हुए ध्यान रहे की केवल महागटबंदन बनाने के दावे ही नहीं किये गए थे बलकी नियूनतम साज्या कारेक्रम तै करने का भी बादा किया गया था इस बाद ऐसे किनारा किये जाने से आम जनता को यही संदेश गया की विपक्ची दल कोई टोस बिकल्प पेस करने को लेकर गंबिर नहीं और उनकी एक जुटता में उनके संकीन स्वार्थ बादक बन रहे हैं इसकी भी अन देखी नहीं की जा सकती की महागटबंदन की चर्चा के बीच ऐसे बयान भी सामने आने लगे की गटबंदन तो चुनाब नतीजों के बाद ही बनता है ऐसे बयान एक तरह से यही बता रहे थे की असरवादी राजनीती की आधार सिला रखने के साथ ही जना देश की मनमानी ब्याख्या करने की तैयारी की जा रही है पेरग्राप चेंज बिपक्ची दल एक जेट पूल के आखनों की चाहे जैसी ब्याख्या करें सच्चाई यह है की उन्होंने जनता का भरोसा हासिल करने के लिए आवसक कदम उठाने से इनकार किया समस्या केवल यही नहीं रही की चुनाब के पहले बिपक्ची दल एक जोट नहीं हो सके समस्या यह भी रही की बे चुनाब के दोरान एक दूसरे को मत देकर आगे निकलने की ओड में भी जोटे इसी के चलते बे एक दूसरे के खिलाब चुनाब लड़ते हुए दिखे कॉंग्रेस जिस सपाबासपा को अपने भावी सयोगी के तोर पर देख रही थी उसके किलाप चुनाब लड़ी सपाबासपा ने भी चुनाब बाद कॉंग्रेस से सयोग लेने की संभावना तो जगाय रखी लेकिन उसे अपने गटबंदन का हिस्सा बनाने से इनकार कर दिया कुछ ऐसी ही इस्तिती अन्य राज्यों में भी दिखी इस से यही इसपष्ट हुआ की विपक्ची दल स्वयम के बलबूते जादा से जादा सीटें हासिल करना चाहा रहे थे ताकि यदि नतीजें के बाद मिली जुली सरकार बनने की नौबत आए तो उसमें उनका दावा औरों से कही अधिक मजबूत हो सके पता नहीं चुनाब नतीजे क्या तस्वीर पेस करेंगे लेकिन इसमें दो राय नहीं की विपक्ची दल भाजबा अत्वा उसके नेत्रित्व वाले राजक से एक जुट होकर मुकाबला करने को लेकर गंबीर नहीं देखे